मोदी सरकार ने जब से भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर के रूप में पूर्व वित्त सचिव शक्तिकांत दास की नियुक्ति की है, तब से इस फैसले पर सवाल उठाए जा रहे हैं। जहां विपक्ष इसे लेकर हमलावर है, तो वहीं बीजेपी सांसद Subramanian Swamy के भी विरोधी सुर शांत होने का नाम नहीं ले रहे हैं। शक्तिकांत दास की शक्तियों पर सवाल उठाने वाले स्वामी तो इस कदर भड़के हुए हैं कि अब उन्हें लेकर विवादित टिप्पणी तक कर डाली। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास की नियुक्ति को लेकर घमासान थमने का नाम नहीं ले रहा है। बीजेपी सांसद Subramanian Swamy तो इस फैसले से कुछ ज्यादा ही खफा है, तभी तो पहले उन्होंने दास पर कांग्रेस के भ्रष्टाचार को छिपाने का आरोप लगाया और अब तो उन्हें ही भ्रष्टाचारी करार दे दिया। जी हां, अक्सर विवादित बयान देने वाले Subramanian Swamy ने दास की नियुक्ति को हैरानी भरा बताते हुए कहा कि गवर्नर शक्तिकांत दास भ्रष्टाचार में शामिल थे। उन्होंने भ्रष्टाचार के बारे में कोई जानकारी नहीं दी। यहाँ इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस के संवाद सत्र में शक्तिकांत दास पर आरोप लगाते हुए स्वामी ने कहा कि आरबीआई के नए गवर्नर अत्यधिक भ्रष्ट हैं। मैंने उन्हें वित्त मंत्रालय से हटवा दिया था। मैं शक्तिकांत दास को भ्रष्ट व्यक्ति कह रहा हूं। मैं हैरान हूं कि जिस व्यक्ति को भ्रष्टाचार के चलते मैंने वित्त मंत्रालय से हटवा दिया था, उसे गवर्नर बनाया गया। इतना ही नहीं, उन्होंने उस शख्स का भी नाम बताया जिसे आरबीआई का नया गवर्नर बनना चाहिए। स्वामी ने कहा कि आईआईएमबी के पूर्व Prof R Vaidyanathan बेहतर हो सकते हैं। आपको बता दें कि उर्जित पटेल की अचानक आरबीआई गवर्नर के पद से इस्तीफा देने के बाद सरकार ने पूर्व आईएएस अधिकारी शक्तिकांत दास को नया गवर्नर बनाया है। वो आरबीआई के 25वें गवर्नर बने हैं, लेकिन उनकी नियुक्ति पर लगातार सवाल उठाए जा रहे हैं। DB Live की रिपोर्ट।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें DB Live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए DB Live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।